ध्यान रखने योग्य तीस ज़रूरी बातें। महिलाएँ समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर एक, चेहरे पर दाग धब्बों से बचना है तो करेले का जूस पीना चाहिए। यह कड़वा होता है पर बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। नंबर दो, पेट में दर्द होने पर छोटी इलायची चबाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। नंबर तीन, अगर गर्मी के कारण आपको घमौरी हो रही है तो एक गिलास पानी में नींबू का रस और खीरे के पतले टुकड़े काट कर डालें। अब इन टुकड़ों को घमौरी वाली जगह पर धीरे धीरे मलें और थोड़ी देर उसे वहीं लगे रहने दें। घमौरी ख़त्म हो जाएगी। नंबर चार, घमौरी से छुटकारा पाने के लिए मुल्तानी मिट्टी भी बेहद असरदार है। मुल्तानी मिट्टी में थोड़ा सा गुलाब जल मिलाकर प्रभावित जगह पर लगाएँ, फिर सूखने दें। जब सूख जाए तब धो लें। ऐसा कुछ दिन लगातार करें। नंबर पाँच, अदरक का आधा चम्मच रस और देसी घी मिक्स करके सुबह शाम पीने से कमर दर्द ख़त्म होता है। नंबर छः, अगर हिचकी ज़्यादा देर तक रहे तो धीरे धीरे पानी पीते रहें। नंबर सात, चने का आटा खाने से शुगर कंट्रोल में रहती है। नंबर आठ, खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वज़न तेज़ी से कम होता है। नंबर नौ, जिन औरतों के दांतों के बीच में खाली जगह होती है वह बहुत भाग्यशाली होती हैं। नंबर दस, बेकिंग सोडा और अरंडी का तेल मस्सों पर लगाएँ तो मस्से धीरे धीरे ख़त्म हो जाते हैं। नंबर ग्यारह, खजूर के साथ बड़ी इलायची खाने से बूढ़ा इंसान भी जवान नज़र आता है। नंबर बारह, गर्मियों में बेल का शरबत बहुत फ़ायदेमंद होता है। इससे आप गर्मी में होने वाली बीमारियों से बच सकते हैं। नंबर तेरह, एक नींबू का रस एक गिलास पानी में प्रतिदिन खाली पेट पीने से मोटापा दूर हो जाता है। ऐसा तीन महीने तक निरंतर करना चाहिए। गर्मी एवं बरसात के दिनों में यह प्रयोग विशेष लाभदायक होता है। इसके सेवन से पेट साफ रहता है और कील मुहासे भी नहीं होते हैं। नंबर चौदह, अगर किसी का सांस फूलता है तो दही की कड़ी में घी मिलाकर कुछ दिनों तक खाएं, बहुत आराम मिलेगा। नंबर पंद्रह, कम पानी पीने से होंठ काले हो जाते हैं। नंबर सोलह, मुंह की बदबू से परेशान हो तो दालचीनी का एक टुकड़ा मुंह में रखें, मुंह की बदबू तुरंत दूर हो जाती है। नंबर सत्रह, आलू का रस आपकी त्वचा के लिए ब्लीच का काम करता है, इसलिए आलू के रस में थोड़ा सा दही मिलाकर लगाने से चेहरा चमक जाता है। नंबर अठारह, प्याज के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से उल्टियाँ आना बंद हो जाती हैं। नंबर उन्नीस, यदि आपके मुंह में छाले हो जाते हैं तो आपको खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ लेकर चूसना चाहिए, इससे आपके छाले नहीं होंगे।
नंबर बीस, चाय पत्ती के उबले हुए पानी से बाल धोने से बाल गिरना बंद हो जाएंगे। नंबर इक्कीस, कद्दू खाने से इम्यूनिटी मजबूत होती है। नंबर बाईस, प्याज और गुड़ खाने से बच्चों की लंबाई बढ़ती है, इसलिए बच्चों को डाइट में गुड़ और प्याज रोज़ दें। नंबर तेईस, नींबू पर चीनी डालकर खाने से चक्कर आना बंद हो जाते हैं। नंबर चौबीस, मिट्टी के बर्तन का पानी पीने वाले इंसान को कभी भी कोई बीमारी नहीं होती है। नंबर पच्चीस, नींबू की पत्तियों को थोड़ा सा कूट लें और उसके बाद में उसको सूंघने से सिर दर्द ख़त्म हो जाता है। नंबर छब्बीस, रात में सोते वक्त पैरों के तलवों में सरसों के तेल की मालिश करने से आंखों को बहुत फ़ायदा पहुंचता है। नंबर सत्ताईस, सर्दी जुकाम होने पर कपूर की एक टिक्की पानी में उबालकर उसकी भाप लेने से सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है। नंबर अट्ठाईस, दही के ऊपर वाला पानी पीने से लीवर साफ हो जाता है। नंबर उनतीस, भीगी हुई चने की दाल का पानी मुंह पर लगाने से चेहरे का चेहरे का रंग साफ होता है। नंबर तीस, तांबे के बर्तन में आठ से दस घंटे रखा हुआ पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कंट्रोल में रहता है और वज़न भी कम होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।